नमस्कार दोस्तों मा का खजना चैनल में आप से भी का स्वागत है मैं वजना आपके लिए मैं मोज की चटनी लेके आए हूँ जो बहुत जल्दी बन जाता है अगर आप में चैनल के नहीं तो प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए चटनी ले देखे मैंने यह लाग मिर्चा लि दोस्तों कश्मीरी मिर्च जोे हर जिएह नहीं मिल पाती है कहीं कहीं मिलती है तो उसकी जगे मैं आपको आपको प्यादी ज्यादा है तो मैंने डेराज लाह हुआ है इससे बहुत अच्छा कलर आता है और यह जो मिर्चा आपका यह सिसी कड़वा आपको मिलेगा तीखा पनाएगा और इससे अच्छा सा कलर आएगा अग इसमें देखिए एक टमाटर मैंने ये काटा हुआ अब एक टमाटर में इसमें डाल देंगे गैस को हम मीडियम कर लेंगे इसके बाद इसमें जो है हम नों एक चम्मस चोटा एक चम्मस नमक डालेंगे नमक आप स्वाद मुसार डाल सकते हैं और इसको देखिए मैंने पानी डाला था वो सब सूख लिया इसके बाद टमाटर गल्ले तक इसको हम पकाएंगे अच्छे से में इसको मिक्स कर दें अब इसमें दोस्तों आधा चम्मच में मिर्चा लैसुल और अद्रक का पेस्ट में इसमें आधा चम्मच डाल दोंगी आप खड़ा भी डाल सकते क्योंकि इसको हमको मिक्सी में पीसना भी है चाहिए आप पेस डाल देजाए दर ग्लैस को आदा चम्मस डालेंगे और इसको टमाटर गलने तक हमें इसको पकाएंगे इसको ढख देंगे अब दोस्तों देखें टमाटर गल गया है हमों गैस को बुझा देंगे और बुझाने के बाद इसमें एक चम्मस जो है मैं सफी सिर्का या वेगनर मैं डाल दोंगे इसमें एक धक्कर मैंने डाल दिया है और गैस को दोस्तों बुझाने के बाद ही इसको डालना अब इसको हम मेक्सी की जार में इसको हम पीस लेंगे देखें दोस्तो चटने पीस गे किति बढ़ियां देखने में लग रही है और कलर भी बहुत रेट कलर में दम आया हुआ है और पास से मैं दिखाती हूँ कि किती बढ़ियां देखें बनके आपके मिमोस के चट्नि तयार हो गई है और इसको अब आप चाहे तो चाहे चाहन लेजाब सब्सक्राइब चाहने करेब करें लेकिन दोस्तों देखने में बहुत महीन हमारी पिर शाने की जूरूरत नहीं है अगर आपके बड़े-बड़े चिलकाय का टमाटर कि समें इसमें जो मेकसे में चाटनी दाल दिया है अब गैस को तेज रखेंगे और इसको चला के भूणेंगे इसके वाद इसमें में एक चम्माच जो है चीनी डालोंगी क्योंकि नमक पड़ा है तो उसको जहें स्वाद अच्छा हो जाज़ा बैलंस करता स्वाद को यह चीनी और इसमें मैं आधा चम्मत जो है स्वयसास डालूंगे और इन सब को मिसके अच्छे से हम इनको पकाने में अगर आपको कम लग रहा तो इसमें नमक खोड़ा सा जादा डाल सकते हैं अच्छे से में इसको पकाए है गाड़ा होने तक अब दोस्तों देखें चत्नी में दिखा रहे हैं आपको यह गिरते वे यह देखें गाड़ी इस तरह गिरे इस का मतलब हमारी चत्नी त्यार होगे अगर हम गैस को आफ कर देंगे ठंडा करके इसको बावल में निकालेंगे गैस को मैंने बंद कर दिया है अब इसको ठंडा करके बावल में हम निकाल लेंगे तो दोस्तों चटनिरे के मैंने बाउल में निकाल ली है और देखने में किता सुन्दर कलर आया है और दोस्तों खाने में भी वैसी टेस्टी है अगर मेरी रेस्पी आपको पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें मा के ख़़ाने चले को सब्सक्राइब करना बिल्कूं मत भ लिए अपने फ्रेंडों में मेरा वीडियो प्लीज शेयर करिए फिर मिलते हैं ने रेस्पी के साथ नमस्कार